A2b2 study के यूट्यूब चैनल पर मैं रंजीत केसरी आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, यूपी पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा 2024 का जो एग्ज़ाम 16 मार्च से होने वाला था, ये एग्ज़ाम स्थगित कर दिया गया है। आप सभी को अच्छे से पता है। एग्ज़ाम के लिए ऑनलाइन फॉर्म भरने का जो डेट है वो 10 मई 2024 तक बढ़ा दिया गया है, यानी 10 मई 2024 तक आप पॉलिटेक्निक में प्रवेश के लिए आवेदन कर सकते हैं, यानी ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं एंट्रेंस एग्जाम के लिए। अब यहाँ पे इस वीडियो में आपको हम बताने वाले हैं कि आपका एग्ज़ाम जो है अब कब होगा, यानी अगर 10 मई तक ऑनलाइन फॉर्म भराए जाएंगे तो एग्ज़ाम कब होगा। देखिए यहाँ पर लेटेस्ट न्यूज़ जो 16 मार्च से आपकी परीक्षा होनी थी, लेकिन दो दशमलव छः जीरो लाख यानी दो लाख साठ हज़ार आवेदन जो है इसके लिए आ चुके थे, लेकिन बोर्ड की परीक्षाएं चल रही थी, हाई स्कूल की, इंटरमीडिएट की परीक्षाएं चल रही थी। इस बीच बहुत से बच्चे ऐसे थे जो कि फॉर्म नहीं भर पाए थे, तो इनको देखते हुए फॉर्म के डेट को 10 मई तक बढ़ाया गया है, क्योंकि बीच में आपके लोकसभा के चुनाव भी होने वाले हैं, तो चुनाव को देखते हुए आ, कोई डिस्टर्बेंस ना हो कोई भी एग्ज़ाम को लेकर के, इसलिए एग्ज़ाम के डेट को यहाँ पर करीब दो महीने या अभी डेढ़ महीने कहें बढ़ा दिया गया है। 10 मई तक ऑनलाइन फॉर्म भरा जाएगा। अब यहाँ पे बात किया गया है कि एग्जामिनेशन कब होगी आपकी, 10 मई तक ऑनलाइन आवेदन जो है लिए जाने के निर्णय लिया गया है, ठीक है। अब इसके बाद जो है आपका प्रवेश परीक्षा का जो आयोजन है वो अब जा कर के मई जून में प्रस्तावित किया जाएगा। मई जून यानी कि अगर 10 मई तक आपके ऑनलाइन फॉर्म भरे जा रहे हैं, फॉर्म भरने के बाद आपके जो एडमिट कार्ड है, क्योंकि देखिए 10 मई जो है लास्ट डेट होगा, तो आपका जो एडमिट कार्ड है वो 15 मई तक जो है वो जारी हो जाएगा। तो आपका जो एग्ज़ाम है वो 15 मई के बाद मई लास्ट में, या फिर आप ये कह सकते हैं कि 20 जो मई है, 20 मई से जो है आपके एग्जामिनेशन जो है होने की पूर्ण संभावना बन रही है। तो मई के लास्ट तक आपका एग्जाम जो है वो करा लिया जाएगा। यहाँ पर मई जून एक्सपेक्टेड प्रस्तावित डेट दिया गया है, तो इसको लेकर के आप सभी को जो है प्रिपरेशन अब आपको आ, करनी है। ओके, प्राविधिक शिक्षा परिषद के जो सचिव हैं, ठीक है, उन्होंने बताया हुआ है कि प्राविधिक शिक्षा परिषद विभाग के प्रमुख सचिव जो हैं, इनका नाम है एम देवराज। उन्होंने बताया कि बताया जा रहा है कि वही लोकसभा चुनाव भी जल्द प्रस्तावित है, इसको देखते हुए यह बदलाव किया गया है। अभ्यर्थी 10 मई तक जो है ऑनलाइन फॉर्म जो है भर पाएंगे, जबकि कंप्यूटर आधारित यानी सीबीटी एग्जाम का जो डेट है वो अलग से जारी किया जाएगा। सीटों के सापेक्ष कम संख्या में आए आवेदन जो थे, इसका कारण एक ये भी था कि ऑनलाइन फॉर्म को इतना लंबा समय तक प्रस्तावित किया गया है कि ऑनलाइन फॉर्म छात्र भर सकें, क्योंकि केवल 2.60 लाख यानी 2,60,000 छात्र ही फॉर्म भरे थे। अगर पिछले साल की बात कर ले तो इसके दो गुना छात्रों ने फॉर्म को भरा था। तो इतने कम संख्या में जो आवेदन आया हुआ था, तो इसका एक कारण ये भी रहा कि कम संख्या में आवेदन के चलते फॉर्म के डेट को जो है वो बढ़ाया गया।